दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे कैसे आप अपने SBI bank account को आधार कार्ड के साथ यूपीआई सेटअप कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको Phonepe Apps के through SBI bank Aadhaar UPI setup दिखाएंगे। आप और भी यूपीआई ऐप्स से आधार सेटअप कर सकते हैं। सबसे पहले फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। फिर फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करें। इसके बाद जिस नंबर आपका बैंक में रजिस्टर है उस नंबर दर्ज करके प्रोसीड पर क्लिक करें। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिसे आपको दर्ज करके वेरीफाई करें। फिर आपको परमिशन के लिए पूछा जाएगा, उसको परमिशन कर लेना है। फिर ऐड बैंक अकाउंट सेक्शन में एसबीआई बैंक सेलेक्ट करें। अगर आप पहले से फ़ोन पर एप्लीकेशन लॉगिन किया है तो प्रोफाइल में जाकर बैंक अकाउंट सिलेक्शन में एसबीआई बैंक सेलेक्ट करें। फिर जिस नंबर पर आपका फ़ोन पे है उस नंबर को चूज़ करके कंटिन्यू पर क्लिक करें और कुछ परमिशन आपको पूछा जाएगा, उसको परमिशन कर दीजिए। उस नंबर पर जो एसबीआई का बैंक अकाउंट के लिंक है वो आपको दिखाई देगी और उस पेज में नीचे आपको प्रोसीड टू ऐड ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर दीजिए। अब आपको यूपीआई सेटअप करना है, इसके लिए सेटअप यूपीआई पिन पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपका जो मेन पॉइंट इस वीडियो में है SBI bank Aadhaar UPI setup करना, उसमें आधार कार्ड और डेबिट ATM Card ऑप्शन दिखाई देगी। उसमें आप आधार कार्ड ऑप्शन को सिलेक्ट करें। आपको कुछ कंडीशन दिखाई देगी, उसको आप चेक कर लेना। और इसमें एक कंडीशन है, जो मोबाइल नंबर आपका बैंक में रजिस्टर है उस नंबर आधार कार्ड में रजिस्टर होना चाहिए, यानी कि आधार कार्ड में और बैंक में एक ही मोबाइल नंबर रजिस्टर करना पड़ेगा। आप आधार कार्ड ऑप्शन को सिलेक्ट करके प्रोसीड पर क्लिक करें। नेक्स्ट पेज में आपको आधार कार्ड की फर्स्ट सिक्स डिजिट नंबर दर्ज करें और फिर प्रोसीड पर क्लिक करें। फिर आपका नंबर पर दो ओटीपी आएगा, एक आधार ओटीपी और एक बैंक ओटीपी, जो ऑटोमेटिक रूप से वेरीफाई हो जाएगा। फिर आपको यूपीआई पिन सिलेक्ट करने के लिए पूछा जाएगा, उसमें आपको दो बार सिक्स डिजिट यूपीआई पिन दर्ज करने के बाद नीचे क्लिक करके Aadhaar through SBI bank UPI setup कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो कृपया कमेंट करके और वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें।